Asslamoalaikum, hello everyone, welcome और welcome back to my channel. So आज मैं आपके साथ SHARE करूंगी Potato Lollipop या potato balls की रेसिपी, जो स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आती है और एक अच्छा evening या party snacks है और बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और बनाने में बहुत ही ईजी। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए so make sure to like this video and SUBSCRIBE to my channel. So चलिए अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने तीन बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटोज़ ले लिए हैं और एक मीडियम साइज़ की प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया है। दो तीन टेबल स्पून हरा धनिया ले लिया है, दो हरी मिर्चों को अच्छे से चॉप कर लिया है और लगभग एक कप के जितने ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं। तो अब चलिए इसे बनाने की प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले आलूओं में चॉप की हुई प्याज ऐड कर देंगे, उसके बाद धनिया की पत्ती, हरी मिर्च और यहाँ पर दो टेबल स्पून ब्रेड क्रम्स के ऐड कर देंगे बाइंडिंग के लिए। अब एक चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, लगभग आधा चम्मच के करीब ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आपस में अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। सब्जियां आप इसमें अपने पसंद की ऐड कर सकते हैं और मसालों की क्वांटिटी भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारा पोटैटो मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड पे रखेंगे। अब हम जो potato balls बनाएंगे उसकी कोटिंग के लिए एक स्लरी बनाएंगे, जिसके लिए मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैदा ले रही हूँ और इसमें धीरे-धीरे करके पानी ऐड करेंगे। ध्यान रखना है कि ये स्लरी ना ही बहुत ज़्यादा थिक होनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतली होनी चाहिए, सेमी थिक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। तो इसमें आप धीरे-धीरे करके पानी ऐड करें और इसे चलाते रहें। ये देखें, इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब बॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इस तरह से बॉल्स बनाएंगे। यहाँ पर मैंने ये मोज़रेला चीज़ क्यूब्स ले लिए हैं, जो कि मैं इस बॉल के अंदर इस तरह से एक इंसर्ट कर रही हूँ और इस तरह से बॉल को बंद कर देंगे। आप चाहें तो चीज़ ना भी डालें, वो आपकी मर्ज़ी है। आप सिंपल नॉर्मल बॉल्स भी बना सकती हैं। अब इस पोटैटो की बॉल को सबसे पहले हम ये मैदे की स्लरी से कोट करेंगे। इस तरह से स्पून की हेल्प से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे।
और अब इसे ब्रेड क्रम्स में डालेंगे और ब्रेड क्रम्स से कोट करेंगे। ये ब्रेड क्रम्स मैंने घर में रखी हुई ब्रेड से बनाए हैं। ब्रेड को बस मिक्सर ग्राइंडर में घुमा दें और ये ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाएंगे। इसके लिए आप बची हुई रखी हुई भी दो तीन दिन पुरानी ब्रेड का यूज़ भी कर सकती हैं। और इस तरह से देखें ये ब्रेड में अच्छे से कोट हो गई है बॉल। अब मैं एक और आपको बना के दिखाती हूँ। अब इसी तरह से सारी बॉल्स बना लेंगे और उन्हें पहले मैदे की स्लरी से फिर ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे। अब ये देखें सारी बॉल्स बनकर तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें अपनी potato balls ऐड कर देंगे और मीडियम लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो जाए और ऊपर से भी। अब ये हमारी potato balls दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो अब हम इन्हें किसी टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इनका एक्सेस ऑयल भी टिश्यू एब्जॉर्ब कर ले। अब ये हमारे यम्मी से चीज़ी क्रिस्पी पोटैटो बॉल बनके तैयार हो गए हैं। क्योंकि हमने इसके अंदर चीज़ स्टफ़ की है तो जब इसे इस तरह से तोड़ते हैं तो ये इस तरह से इसमें चीज़ निकलती है जो कि बहुत अच्छी लगती है दिखने में और खाने में इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सो, यहाँ पर मैंने इसे Potato Lollipop की तरह सर्व किया है तो इसीलिए मैंने इन बॉल्स में टूथपिक लगा दी है जिससे इसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाते हैं टूथपिक की वजह से और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। मैंने इन्हें अपनी बर्थडे पार्टी में भी बनाया था, सर्व किया था अपनी फ्रेंड्स को, तो वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो लिंक यहाँ दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। तो यही थी आज की वीडियो, आज की रेसिपी। I hope कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो make sure to like this video, share with your family and friends and please SUBSCRIBE to my channel. मैं फिर मिलूंगी आपसे किसी अमेजिंग सी नई वीडियो। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।